हेलो दोस्तों, एक बहुत फेमस क्वेश्चन है bomb dropped from a plane वाला। क्या है एग्जैक्टली क्वेश्चन कि एक प्लेन ग्राउंड से कुछ उसका एल्टीट्यूड या हाइट दे रखी है और प्लेन जो है हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन में चल रहा है और उससे हमने एक बॉम्ब ड्रॉप कर दिया। Listen to the word, drop कर दिया। एक मूविंग प्लेन से जो कि हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन में था उससे हमने बॉम्ब को ड्रॉप कर दिया। प्लेन का that moment जिस समय हमने बॉम्ब को ड्रॉप किया था एल्टीट्यूड दे रखा है h। जैसे ही बॉम्ब ड्रॉप किया जाता है, प्लेन की उस समय स्पीड u थी, तो हमको बताना है number one, what would be the path taken by the bomb with respect to ground, number one. Number two, what would be the path taken by the bomb with respect to the plane pilot. Plane का जो पायलट होगा विद रिस्पेक्ट टू प्लेन देखेगा तो उसको वही बॉम्ब का पाथ कैसा दिखाई देगा। तीसरा पूछा जाता है कि बॉम्ब जो है वो प्लेन के जस्ट नीचे अगर नहीं गिरेगा तो कितनी डिस्टेंस आगे जाके गिरेगा, वो distance, horizontal distance from that point जहां से वो बॉम्ब ड्रॉप किया गया था और जहां पे फाइनली वो जाके गिरता है, लैंड होता है ग्राउंड पे, वहां तक की हॉरिजॉन्टल डिस्टेंस बतानी है। तो देखिए, इसको पहले तो बेसिक से समझने की कोशिश करते हैं। ड्रॉप वर्ड मैं क्यों एम्फेसाइज करवा रहा था, ड्रॉप का मैंने पहले भी, अगर आपको याद हो तो एक जगह जरूरत पड़ी थी मुझे प्रोजेक्टाइल मोशन का ही क्वेश्चन, रिलेटिव वेलोसिटी का क्वेश्चन करा रहा था, तब मैंने बताया था। इनफैक्ट मैंने फ्री फॉल के क्वेश्चन में भी बताया था। ड्रॉप का मतलब जीरो वेलोसिटी नहीं होता। ड्रॉप का मतलब ये होता है कि जिस फ्रेम से आप फेंक रहे हो उसके रिस्पेक्ट में relative velocity zero, actual velocity नहीं, रिलेटिव वेलोसिटी। प्लेन you से चल रहा था तो उसके साथ बॉम्ब भी तो प्लेन के भीतर ही था पहले, तो वो भी यू से चल रहा था। तो ड्रॉप करने का मतलब आप उसको थ्रो नहीं कर रहे हो, आप उसमें कोई एक्स्ट्रा फोर्स नहीं लगा रहे हो। तो लॉ ऑफ इनर्शिया, जो चीज जैसे चल रही है वैसे चलती रहेगी विद the same velocity. तो अगर प्लेन you से चल रहा था तो बॉम्ब जिस मोमेंट पे ड्रॉप किया जाता है उस मोमेंट पे विद रिस्पेक्ट टू ग्राउंड वो यू से ही चलेगा। ये देखिए मैंने दिखाया बॉम्ब you से, ड्रॉप है तब भी यू से। ड्रॉप का मतलब भी कि थ्रो करने का मतलब होता है कि आप उसमें कुछ थ्रस्ट लगा रहे हो, कुछ उसकी स्पीड चेंज कर रहे हो। अब एज it is जैसे चल रहा था, यू से चल रहा था, यू से ही आपने चलना कर दिया, तो ये ड्रॉप है। आपने इसमें कुछ किया नहीं, आप छोड़ भी दोगे तो अपने आप वो लॉ ऑफ इनर्शिया से यू से ही चलेगा। अब प्लेन हॉरिजॉन्टल चल रहा था तो बॉम्ब भी हॉरिजॉन्टल चलेगा यू से। जैसे ही वो प्लेन से बाहर आता तो प्लेन का क्या एक्सेलरेशन है, रिटार्डेशन है, वो प्लेन का अपना झमेला था। एक बार when it comes out in the air, air अपना जो अपना अर्थ अपना काम करेगी। अब एयर फ्रिक्शन तो है नहीं, एयर फ्रिक्शन नॉर्मली होगा, हम उसको इग्नोर कर दें, नेग्लेक्ट कर दें, तो अर्थ उस पर तुरंत ग्रेविटेशनल फोर्स लगाने लगेगी, एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी लगाने लगेगी। तो अब ये बताइए, वेलोसिटी एक्सेलरेशन एक दूसरे के डायरेक्शन में नहीं है, तो पार्टिकल का पाथ कैसा होगा? तो पिछले 7-8 वीडियो से हम लोग जो प्रोजेक्टाइल मोशन कर रहे हैं उसमें क्या सीखा हम लोगों ने? ये तो सीखा है कि अगर किसी ऑब्जेक्ट का एक्सेलरेशन कांस्टेंट हो और वेलोसिटी और एक्सेलरेशन में कोई ऑब्लिक एंगल बने, मतलब अदर देन 0 एंड 180, तो उस ऑब्जेक्ट का पाथ प्रोजेक्टाइल पैराबोलिक पाथ होता है।
बॉम्ब का पाथ भी प्रोजेक्टाइल पैराबोलिक पाथ होगा, और ये हॉरिजॉन्टल प्रोजेक्शन फ्रॉम ए हाइट हो गया। पिछले वीडियो खोल के देखिए क्या हो गया, horizontal projection from a height हो गया। तो बॉम्ब जब आके गिरेगा नीचे, अच्छा पहले बताए हॉरिजॉन्टल प्रोजेक्शन फ्रॉम ए height का मतलब क्या है कि इसमें एक्स का भी मोशन होगा यूनिफॉर्म मोशन, वाई का होगा यूनिफॉर्मली एक्सेलरेटेड। ये ऐसे पैराबोलिक पाथ बनाते हुए ऐसे आके फाइनली ये गिरेगा आके, ऐसे गिरेगा आके, प्रोजेक्टाइल पैराबोलिक पाथ। तो पहला क्वेश्चन, मैंने तीन क्वेश्चन पूछे थे। What is the path of the bomb as seen from the ground? Ground से convex parabola. What is the path of the bomb with respect to pilot of the plane? भाई पायलट ऑफ the plane जो है ना उसको क्या लगेगा, तो उसके देखिए पायलट ऑफ the plane कौन सा रुका रहेगा स्काई में, वो भी तो प्लेन के साथ यू से चलता रहेगा। और ये जो हमारा बॉम्ब है, ये रहा बॉम्ब, इसमें आप देखिए एक्स वाला मोशन हमेशा यू से हुआ है, एक्स वाला मोशन हमेशा से हुआ। अगर मैं सिर्फ एक्स को फोकस करूं तो एक्स में दोनों की रिलेटिव वेलोसिटी जीरो, यानी एक्स में कोई मोशन हुआ ही नहीं है। तो बॉम्ब का जो भी मोशन हुआ है विद रिस्पेक्ट टू प्लेन वो सिर्फ वाई में हुआ है, सिर्फ वाई में हुआ, क्योंकि एक्स में कोई रिलेटिव वेलोसिटी नहीं है, सिर्फ वाई में रिलेटिव वेलोसिटी है। वाई में बॉम्ब चलता हुआ आ रहा है, प्लेन नहीं चल रहा है। लेकिन एक्स में तो दोनों सेम स्पीड से सेम डायरेक्शन में चल रहे हैं। तो जब दो ट्रेन बिल्कुल एक ही स्पीड से एक ही डायरेक्शन में चले तो दोनों एक दूसरे को रेस्ट में आती है। मैंने कई बार ये एग्जाम्पल बोला है। तो यानी कि जो प्लेन का पायलट होगा उसको एक्स का मोशन तो दिखना ही नहीं है, उसको सिर्फ वाई का मोशन दिखना है। तो यानी कि with respect to pilot of the plane bomb हमें वाई डायरेक्शन में नीचे आता हुआ दिखाई देगा। कौन सी डायरेक्शन में? वाई, डाउनवर्ड वाई में नीचे आता हुआ दिखाई देगा, और वो नीचे आता हुआ दिखाई देगा जी की वजह से, तो फ्री फॉल मोशन हो गया एक तरीके से स्ट्रेट लाइन वाला। तो ये हो गया पहले दो क्वेश्चन के आंसर। तीसरा क्वेश्चन, कितनी डिस्टेंस आगे स्ट्राइक करेगा, कितनी डिस्टेंस आगे स्ट्राइक करेगा। तो जिस पॉइंट पे गिराया था उसको अगर हम ओरिजिन मान लें तो आगे जितनी डिस्टेंस स्ट्राइक करेगा वो हॉरिजॉन्टल प्रोजेक्शन के लिए रेंज हो गई। अब रेंज का वैसे formula u under root 2h upon g मैंने बताया ही था, बट इसको बेसिक से भी कर लो। एक्स में मोशन यूनिफॉर्म है, यूनिफॉर्म मोशन में क्या लगाते हैं, distance is equal to speed into time. Speed हमेशा एक्स में यू है, टाइम कितना, तो वाई डायरेक्शन के मोशन को देखो, h is equal to half g t square लगाना है, वाई में नीचे वेलोसिटी जीरो थी तो टाइम आएगा under root 2h upon g, free fall वाला, तो रेंज कितनी हो जाएगी u under root 2h upon g। तो आप इसमें प्लेन की स्पीड रख दो, वो अक्सर किलोमीटर पर आवर या माइल्स पर आवर में दी होती है, उसको मीटर पर सेकंड में कन्वर्ट कर लो या जैसी यूनिट में चाहिए हो, अंडर रूट 2h upon g की प्रॉपर यूनिट रख लो और निकाल लो कि कितनी डिस्टेंस आगे जाके वो स्ट्राइक करेगा। ये अलग बात है कि प्लेन भी आगे मूव कर गया होगा, ये उस पॉइंट से डिस्टेंस है जहां से प्लेन पे BOMB DROP किया गया था। तो I think समझ गए होंगे। इसी टाइप का एक सिमिलर क्वेश्चन दो पेपर स्क्रीन वाला है। एक पेपर स्क्रीन ये है ए, एक पेपर स्क्रीन ये है बी, ये दो पेपर स्क्रीन है। अब क्या किया गया है, इन दोनों पेपर स्क्रीन से एक से बुलेट हमने यहाँ से लॉन्च कर दी, और ये बुलेट जैसे ही आप लॉन्च कर दोगे, बुलेट आप गन से फायर करोगे तो बुलेट कौन सी सीधी चलनी है, बुलेट तो फ्री फॉल की वजह से, एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी की वजह से ऐसे पैराबोलिक पाथ बनाते हुए नीचे आके गिरेगी।
पैराबोलिक पाथ बनाते हुए आके नीचे आके गिरी। तो ये बताना कि जो सामने वाली पेपर स्क्रीन है उसमें कितनी डिस्टेंस नीचे गिर जाएगी, सामने वाले पेपर स्क्रीन में कितनी डिस्टेंस नीचे गिर जाएगी। तो इस बार आपको नीचे गिरना बताना है, वाई डायरेक्शन बताना है। और दोनों पेपर स्क्रीन के बीच में डिस्टेंस दे रखी है, दोनों पेपर स्क्रीन के बीच की जो डिस्टेंस होगी वो एक्स की डिस्टेंस are, जो बुलेट जिस हॉरिजॉन्टल वेलोसिटी से फायर की गई यू, ये हॉरिजॉन्टल पोजीशन फॉर्म में हाइट हो गया, अंडर रूट 2h upon g में वो हाइट आ गई। आपको एच निकालना है, बस आप इसको निकाल लो, आर आपको पता ही है, यू आपको पता ही है, सारे टर्म इधर ले आओ तो एच आ जाएगा। इसी तरह से एक और क्वेश्चन है, ball rolling on a staircase, वो हम लोग नेक्स्ट वीडियो में करेंगे, ठीक है। तो आप जरूर चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, इस वीडियो को लाइक करिएगा। कोई डाउट हो अपने दिमाग में तो आपके डाउट पूछने के दो तरीके हैं। एक तरीका है कि नीचे कमेंट बॉक्स में लिख दो, दूसरा है पूछो तो ऐप डाउनलोड करो और वहां पे आपको जो भी क्वेश्चन पूछना है आप वहां पे पोस्ट कर सकते हो। Thank you.